अस्सलाम वालेकुम। चलिए आज के इस वीडियो की शुरुआत करते हैं और आज के इस वीडियो में हम लोग समझते हैं आप लोगों के ट्वेल्थ क्लास के कहकशां बुक का चैप्टर नंबर टू, जिसका नाम है mitti ka tel। ठीक है, और ये एक Majmun है। Majmun आप लोग समझते होंगे, Majmun को हिंदी में बोला जाता है nibandh, लेख, और इंग्लिश में बोला जाता है essay। ठीक है, उसी को उर्दू में बोलते हैं Majmun। जिस तरह आप लोग बचपन में गाय भैंस पर लेख लिखते थे ना, nibandh, बिल्कुल उसी तरह ये जो है mitti ka tel, ये भी एक Majmun है, essay है, जो कि मिट्टी के तेल पर ये essay लिखा गया है। ठीक है, और Majmun कई प्रकार के होते हैं। tanqidee majmoon होता है, Ilmi Majmoon होता है जिसमें इल्म व अदब की बात की जाती है, zarifana majmoon होता है जिसमें हंसी मजाक की बात की जाती है। ठीक है, तो ये एक mitti ka जो तेल है ये Majmun है। और ये कौन सा Majmun है? ये एक Ilmi Majmoon है। इसमें इल्म व अदब की बात की गई है, मिट्टी के तेल की खसूसियत के बारे में बात की गई है। ठीक है, और इस mitti ke tel चैप्टर के राइटर कौन है, यानी कि मुसन्निफ़ कौन है, तो वो है khwajahasannizami। ठीक है, क्या नाम है? khwajahasannizami। अब ज़रा पहले मुसन्निफ़ के बारे में समझ लेते हैं, फिर इस essay की तरफ चलेंगे। ठीक है, तो khwajahasannizami की पैदाइश हुई थी दिसंबर अट्ठारह सौ अठहत्तर ईस्वी को, 1878 में। ठीक है, और इनके वालिद का नाम यानी इन, इनके पिताजी का नाम क्या था? सैयद आशिक अली निज़ामी। ठीक है, और इनके वालिदा यानी कि इनके माताजी का नाम था सैयदा चहेती बेगम। देखिए, इनके वालिद यानी कि पिताजी का नाम सैयद आशिक अली निज़ामी और इनके वालिद का नाम सैयदा चहेती बेगम। ठीक है, ये 18 साल की उम्र में अपने चचा की लड़की सैयदा जब हबीब बानो, हबीब बानो, हाँ, बानो से निकाह किए, लेकिन इंतकाल, इनका जो फर्स्ट वाइफ थी, पहली बीवी हबीब बानो, इनका इंतकाल हो गया। लेकिन उसके बाद इन्होंने दूसरी शादी की सैयदा महमूदा ख्वाजा बानो से। ठीक है, और वो उनसे निकाह कर लिए। ठीक है, khwajahasannizami की तसानीफ़ की बात कर लेते हैं हम लोग, उन, उन यानी कि उनका क्रिएशंस, मतलब वो क्या क्या लिखे हैं। तो सबसे पहले उनका जो तसानीफ़ है वो है निज़ामी बंसुरी। निज़ामी बंसुरी ये इनका किताब है जो कि इन्होंने खुद लिखा है, क्रिएट किया है। और ये निज़ामी बंसुरी जो है ना, ये हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया की सवाना है, यानी कि हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया की बायोग्राफ़ी है, जीवनी है। हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया के बारे में ही उनकी बायोग्राफ़ी ही है निज़ामी बंसुरी, इन्हीं के बारे में इसमें लिखा है। ठीक है, khwajahasannizami ने। सी पारे दिल, ये भी khwajahasannizami का ही किताब है, क्रिएशन है। रोज़ नामचे और कलमी चेहरे। ठीक है, तो ये क्या हो गया, ये इनकी तसानीफ़ हो गई। khwajahasannizami के इंतकाल यानी कि उनकी मौत हो गई थी इकतीस जुलाई उन्नीस सौ पचपन ईस्वी को। यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है। ये हो गया आप लोग का khwajahasannizami के बारे में कुछ डिटेल्स जो आप लोग को याद रखना है, एग्जाम में क्वेश्चन पूछ देता है। अब चलिए ज़रा ये mitti ka tel नाम का जो Majmun है इसको ज़रा समझ लेते हैं। और हाँ, एक बात याद रखिएगा कि khwajahasannizami जो है इन्होंने ये mitti ka tel नाम का Majmun आज से बहुत साल पहले लिखा था, जब हमारे लिए mitti ka tel बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट था, इसी के दम से पूरी दुनिया में उजाला होता था, तब ये का ये लिखा हुआ Majmun है, ये ऐसे है, ठीक है। अभी तो बिजली लाइटिंग साइटिंग की व्यवस्था हो गई है, हर घर में गैस चूल्हा सिलेंडर सब कुछ है, ठीक है, लेकिन ये तब का लिखा हुआ है जब mitti ka tel ही हमारे लिए सब कुछ था, ठीक है। तो इसका स्टार्टिंग मुझे बहुत अच्छा लगा। स्टार्टिंग पता है khwajahasannizami इस essay का कैसे कर रहे हैं? ऐसे कर रहे हैं कि अल्लाह ताला ने कोई भी चीज़ ऐसी पैदा नहीं की जो बेकार हो और जिसको हकीर व जलील समझा जा सके, ठीक है। लेकिन जो चार अंसुर है, जो चार तत्व है, आग, हवा, पानी और खाक। खाक का मतलब होता है मिट्टी। तो ये जो चार तत्व है, इन चार तत्वों में जिसको सबसे ज़्यादा हकीर व जलील, जिसको सबसे ज़्यादा नीचा समझा जाता है, वो है आप लोगों का खाक यानी कि मिट्टी। मिट्टी को सब इन चारों तत्वों में सबसे ज़्यादा नीचा समझा जाता है, हकीर व जलील समझा जाता है। यही वो मिट्टी है जिस पर जितने भी लोग होते हैं अपने पाँव को रौंदते हैं। यही वो मिट्टी है जो पानी के बहाव के साथ बह जाती है, हवा के झोंके के साथ उड़ जाती है और आग की गर्मी के साथ ये झुलस जाती है, ठीक है, लेकिन उफ तक नहीं करती, ठीक है। इस मिट्टी के बेचारगी और ज़िल्लत पर हमें तरस आता है, लेकिन फिर भी जाकर इससे सवाल किया जाता है ना, तो पता है ये मिट्टी क्या बोलती है? कहती है कि मैं खुदा का लाख लाख शुक्रिया अदा करती हूँ कि मेरी शान इतनी बड़ी और निराली बनाई, क्योंकि ये मिट्टी है जिससे जितने भी इंसान हैं वो पैदा होते हैं और फिर उसी में फ़ना हो जाते हैं। इसी मिट्टी में वो क्या हो जाते हैं? दफन हो जाते हैं, फ़ना हो जाते हैं, ख़त्म हो जाते हैं, उनका वजूद ख़त्म हो जाता है, ठीक है। और इसी मिट्टी के तह में वो कुदरत के नायाब ख़जाने छुपे हैं जिसको यूज़ में लाकर, जिसको काम में लाकर इंसान आदमी कहलाता है, क्योंकि इसी मिट्टी के तह में ना सोने चांदी हीरे जेवरात जितने भी हैं इसी मिट्टी के तह से निकाल कर बनाए जाते हैं, ठीक है। और इसी मिट्टी के तह में एक चिकना और बदबूदार पानी है जिसको लोग आम तौर पर mitti ka tel कहते हैं। और भले ही इस मिट्टी के तेल से चंबेली और मोतिया का तेल लाख गुना बेहतर है, क्योंकि उनके पास खुशबू है। चंबेली और मोतिया का तेल का जो खुशबू होता है वो बहुत अच्छा होता है, लोग उसे पसंद करते हैं सूंघना। लेकिन वहीं पर अगर मिट्टी के तेल की बात की जाए तो उसका खुशबू नहीं होता है, उसका बदबू होता है, लोग उसको, उसके बदबू को सूंघ कर नाक भौं चढ़ा लेते हैं। तो खुशबू के हिसाब से जो है ना चंबेली और मोतिया का तेल लाख गुना बेहतर है मिट्टी के, मिट्टी के तेल से। लेकिन अगर बात की जाए ज़रूरत के लिहाज से कि किसकी सबसे ज़्यादा ज़रूरत है, तो सभी तेल को पीछे छोड़ देता है mitti ka tel। सभी तेल से बेहतर, सभी तेल से नायाब mitti ka tel है, क्योंकि इसी के दम से पूरी दुनिया उजाला होती है। कोई ऐसा तेल नहीं है जिससे आग जलाया जाए, सिर्फ mitti ka tel होता है, ठीक है। और मिट्टी के तेल से ही पूरी दुनिया रोशन होती है। यही वो mitti ka tel है जिससे जो बूढ़ों बूढ़ों को ठोकरों से बचाता है। यही वो mitti ka tel है जिसमें बच्चे सबक याद करते हैं जिसकी रोशनी में, और यही वो तेल है जिसमें जिसकी रोशनी में नमाजी नमाज़ पढ़ते हैं और पुजारी पूजा करते हैं। और यही वो mitti ka tel है जिसमें चोर चोरी भी करते हैं और फिर उसको पुलिस पकड़ भी लेता है। और यही वो mitti ka tel है जिसके रोशनी में जो आशिक होते हैं।
जब उनकी जुदाई हो जाती है, ब्रेकअप हो जाता है, ठीक है, तो वो चुपचाप अपने गमों का गुसार करते हैं एक जगह बैठकर, कमरे में बैठकर। तो यही उस जो mitti ka tel का रोशनी होता है उसका साथ देता है उसके गम में, ठीक है। तो इतना ज़्यादा फीचर्स बताया गया है मिट्टी के तेल का इस Majmun में, ठीक है। और इस Majmun में ये भी बताया गया है कि जो अमेरिका का रॉकफेलर है, जो कि एक बिजनेसमैन है, वो mitti ka tel का ही बिजनेस स्टार्ट किया था और देखते ही देखते उसका जो बिजनेस है एक बहुत बड़े पैमाने पर चला गया और वह एक मिट्टी के तेल का बहुत बड़ा बिजनेसमैन बन गया। अब वो बहुत बड़े तादाद का मालिक है, ठीक है। यही जो mitti ka tel है जिससे मोटर गाड़ियाँ, मोटरसाइकिल चली चलाई जाती हैं। और इसी मिट्टी के तेल को बेगर्ज और बेताल्लुक भी कहा गया है, क्योंकि इससे कोई रिश्ता नहीं है, इससे कोई भी किसी से ताल्लुक नहीं है। कोई इसकी रोशनी में शराबी शराबख्वारी करे या फिर नमाजी नमाज़ पढ़े, इससे कोई ताल्लुक नहीं है, कोई वास्ता नहीं है। ऐसा नहीं हो सकता है कि इस मिट्टी के तेल की रोशनी में अगर कोई शराब शराबख्वारी कर रहा है तो ये रोक सके, नहीं, ऐसा नहीं है कि इसके पास ताकत नहीं है कि ये रोक ये रोक सके, इसके पास है ताकत, लेकिन ये अपनी अच्छी ताकतों का इस्तेमाल करता है, ठीक है। और भी बहुत सारे mitti ka tel का फीचर्स बताया गया है, लेकिन जो मेन मेन है मैं आप लोगों को बता दी, ठीक है। अब ज़रा इसके क्वेश्चन आंसर को हम लोग समझते हैं। पहले ले लीजिए यहाँ तक फटाफट स्क्रीनशॉट। अब चलिए ज़रा इस चैप्टर के क्वेश्चन आंसर को देख लेते हैं। देखिए मैं आप लोगों के कहकशां का बुक ले ली हूँ और ये चैप्टर का क्वेश्चन आंसर भी मैं निकाल दी हूँ। स्टार्ट होता है आप लोगों का आप बताएं क्वेश्चन से, यानी कि आप लोगों को बताना है। जो सबसे पहला सवाल है वो ये है कि आग, हवा, पानी और खाक में सबसे कमतर किसको समझा जाता है? आग, हवा, पानी और खाक में सबसे हकीर, जलील, सबसे कमतर खाक यानी कि मिट्टी को समझा जाता है, ठीक है। दूसरा सवाल है मिट्टी के साथ दुनिया क्या क्या सलूक करती है? तो मिट्टी को दुनिया के जितने भी लोग होते हैं अपने पाँव से रौंदते हैं, ठीक है। यही वो मिट्टी है जो हवा के झोंके से उड़ जाती है, पानी के बहाव से बह जाती है और आग के गर्मी से झुलस जाती है, ठीक है। तीसरा सवाल है चंबेली और मोतिया के तेल से भी अहम mitti ka tel है कैसे? ये तो मैं आप लोगों को बताई, चंबेली और मोतिया के तेल से भी mitti ka tel इसलिए इम्पोर्टेंट, इसलिए इतना अहम है क्योंकि उसी के दम से पूरी दुनिया उजाला होती है, ठीक है। चार नंबर सवाल है mitti ka tel देखकर लोग क्यों नाक भौं चढ़ाते हैं? तो देखिए mitti ka tel देखकर लोग नाक भौं इसलिए चढ़ाते हैं क्योंकि इसकी बदबू बहुत ज़्यादा बदबूदार होती है, ठीक है। पाँच नंबर सवाल है mitti ka tel तमाम तेलों से क्यों बढ़ चढ़ कर है? तो mitti ka tel तमाम तेलों से ज़रूरियत और अफादियत के लिहाज से बढ़ चढ़ कर है। छः नंबर सवाल है mitti ka tel बिल्कुल बेगर्ज और बेताल्लुक है कैसे? सुलह की पॉलिसी की वजह से, ठीक है, इसका आंसर हो जाएगा, क्योंकि मिट्टी के तेल का से कोई ताल्लुक नहीं है, किसी से कोई रिश्ता नहीं है कि कोई इंसान क्या कर रहा है उसकी रोशनी में, कोई इसकी रोशनी में कोई शराबी शराबख्वारी करे या फिर कोई नमाजी नमाज़ पढ़े, बस इसको रोशनी देने से मतलब है, ठीक है। अब स्टार्ट होता है आप लोगों का मुख्तसर गुफ्तगू से, ठीक है। सबसे पहला सवाल है मिट्टी की बेचारगी और ज़िल्लत पर क्यों तरस आता है?
तो मिट्टी की बेचारगी और ज़िल्लत पर इसलिए तरस आता है क्योंकि इसी को सभी लोग, दुनिया के जितने भी लोग होते हैं, उस अपने पाँव से रौंदते हैं। ठीक है, यही वो खाक है, यही वो मिट्टी है जो पानी के बहाव के साथ बह जाती है, हवा के झोंके के साथ उड़ जाती है और आग की गर्मी के साथ ये झुलस जाती है, लेकिन उफ तक नहीं करती। और इसीलिए हमें इस मिट्टी की बेचारगी और ज़िल्लत पर बहुत तरस आती है। ठीक है, दूसरा सवाल है, मिट्टी के तह में कौन कौन से ख़जाने कुदरत ने छुपा रखे हैं? तो इस मिट्टी के तह में सोना, चांदी, हीरे, जेवरात, यहाँ तक कि इसी मिट्टी के तह में एक चिकना और बदबूदार पानी होता है जिसको बोलते हैं mitti ka tel, और उसी के दम से पूरी दुनिया में उजाला होता है। तो ये सारी नायाब ख़जाने जो होते हैं वो मिट्टी के तह में कुदरत ने छुपा रखे हैं। ठीक है, तीसरा सवाल है, mitti ka tel इंसान का शरीक गम कैसे है? तो mitti ka tel इंसान का शरीक गम इसलिए है क्योंकि ये आवाम की हर तबके की मदद करता है। ठीक है, चार नंबर सवाल है कि रॉकफेलर कौन था और वह दौलतमंद कैसे बना? तो रॉकफेलर जो है ना, वो अमेरिका का एक बिजनेसमैन था, ताजिर था, जो कि मिट्टी के तेल का बिजनेस स्टार्ट किया और देखते ही देखते हुए एक बहुत बड़ा बिजनेसमैन बन गया। ठीक है, अब बात आती है तफसीली गुफ्तगू की, यानी कि लंबा लंबा आंसर वाला। ठीक है, बड़ा बड़ा आप लोग इसमें अपने हिसाब से लिखिएगा, थोड़ा लंबा चौड़ा लिखना होता है क्योंकि तफसीली है। सबसे पहला सवाल है, अल्लाह मियाँ ने मिट्टी के तेल में क्या क्या खूबियाँ रखी हैं, सयाक व सबाक के हवाले से बताएं। अल्लाह ताला ने इस मिट्टी के तेल में कौन कौन सी खूबियाँ रखी है आप लोगों को बताना है। तो मैं आप लोगों को ऑलरेडी बता चुकी हूँ, अब एक ही चीज़ को बार बार बताना उतना अच्छा नहीं ना लगता है, आप लोग खुद से भी इसको लिख सकते हैं। सारी खूबी जितनी भी मैं मिट्टी के तेल के बारे में बताई वो आप लोग लिख दीजिएगा। ठीक है, दूसरा सवाल है, बिजली की रोशनी आने के बाद भी मिट्टी के तेल की अहमियत किस तरह बाकी है? तो बिजली की रोशनी आने के बाद भी मिट्टी के तेल की अहमियत इसलिए इस तरह बाकी है क्योंकि अभी भी ऐसे गांव हैं जहां पर बिजली नहीं पहुंचाई जा गई है और वहां पर जो है ना, वहां पर mitti ka tel से ही लालटेन जलाकर बच्चे अपना सबक याद करते हैं, अपना होमवर्क बनाते हैं, वहाँ पर पढ़ाई किया करते हैं। ठीक है, और मिट्टी के तेल की अहमियत इससे और ज़्यादा बढ़ जाती है कि ये मोटर गाड़ी और मोटरसाइकिलों में बहुत ज़्यादा यूज़ होती है। ठीक है, तीसरा सवाल है, दुनिया के चार अनासिर में मिट्टी का मर्तबा किस तौर से बुलंद है? ठीक है, ये जो चार तत्व है, आग, हवा, पानी और खाक, इन चारों तत्वों में खाक यानी कि मिट्टी का मर्तबा किस तरह बुलंद है आप लोगों को बताना है। इसके फीचर्स बतानी है, विशेषता बताना है, जो मैं आप लोगों को बता चुकी हूँ। क्या बताई थी कि यही वो mitti ka tel है जिस पर जितने भी दुनिया के लोग होते हैं अपने पाँव से रौंदते हैं, ये हवा के झोंके के साथ उड़ जाती है। जो जो मैं फीचर्स बताई मिट्टी के बारे में वो आप लोगों को लिख देना है, बहुत ही सिंपल है। ठीक है, चार नंबर सवाल है, mitti ka tel की रोशनी में पीर व जवान, पारसा और बदउनवान लोग कौन कौन से काम अंजाम देते हैं? तो इस तरह लिखेंगे आप लोग, जो मैं आप लोगों को बता ही चुकी हूँ कि इसी मिट्टी के तेल के रोशनी से बूढ़े ठोकरों से बचा करते हैं, इसी की रोशनी में बच्चे अपना सबक याद करते हैं और जो नमाजी है वो नमाज़ पढ़ते हैं, पुजारी जो है वो पूजा करते हैं। और इसी मिट्टी की रोशनी, mitti ka tel की रोशनी में जो होता है ना, जो आशिक होते हैं उनकी जुदाई हो जाती है, उनका ब्रेकअप हो जाता है, तो गम गुसार करते हैं। जब वो अकेले कमरे में बैठकर अपने गमों को, अपने गम में डूबे रहते हैं, तो ये mitti ka tel की रोशनी जो होती है ना, गम में उस आशिक का साथ देती है, ठीक है। और कोई नहीं होता, वो अकेले होता है और उसकी रोशनी mitti ka tel की रोशनी होती है, ठीक है। और बहुत सारे फीचर्स आप लोग अपने हिसाब से लिख सकते हैं, ठीक है। पाँच नंबर सवाल है और लास्ट सवाल है, Majmun निगार mitti ka tel के किन किन औसाफ का कायल है? यानी कि जो Majmun लिखने वाले हैं khwajahasannizami, ये mitti ka tel के किन किन खूबी के कायल हैं, ठीक है। कौन कौन सी खूबी khwajahasannizami को बहुत अच्छी लगी और वो उनके कायल हो गए, ठीक है, ये आप लोगों को बताना है। तो जो जो खूबी इसमें लिखे हैं उसी के कायल हैं, तो आप लोगों को अपने हिसाब से ये लिख देना है, हो जाएगा आप लोगों का आंसर। तो ये हो गया आप लोगों का चैप्टर नंबर 2 क्वेश्चन आंसर के साथ कंप्लीट। इस चैप्टर से रिलेटेड अगर कोई भी कंफ्यूजन हो आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर तो बनता है, वीडियोस को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए अपने पड़ोसियों के पास, अपने दोस्तों के पास। और हाँ, अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा ताकि जो भी मैं वीडियो अपलोड करूँ आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।